तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel coin old is gold में।
अभी तक आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वो बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिले। और दोस्तों वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। शेयर करने के लिए मैं इसलिए कहता हूँ, जो कोइन मैं आपको अपनी वीडियो में दिखाता हूँ आपके पास है तो अच्छी बात है, आपके पास ना हो क्या पता आपके यार दोस्तों के पास हो, आपके रिश्तेदारों के पास हो, इसलिए ये वीडियो उनको भी शेयर कीजिए, उनको भी पता लगना चाहिए कि आज की डेट में कौन सा कॉइन क्या वैल्यू रखता है। जैसे कि आज आप लोगों ने थंबनेल देख लिया होगा, आज हम बात करेंगे सभी रेयर वैरायटी के दस पैसों के बारे में। जितने भी रिपब्लिक इंडिया में 10 पैसे बने थे रेयर, आज मैं आपको सबकी इंफॉर्मेशन दूंगा। 10 से 12 सिक्के हैं जो आपको अपने कलेक्शन में ऐड करने हैं, जो आपको अच्छी वैल्यू दे सकते हैं। वीडियो पूरी एंड तक देखना, तभी आपको अच्छे से पता लगेगा कि कौन से 10 पैसे की मैं आपको क्या कीमत बता रहा हूं, कौन से मिनट का है, कौन से ईयर का है। आप आधी वीडियो देखोगे उसमें आपको कुछ भी पता नहीं लगेगा। देखिए आधी नॉलेज बहुत खतरनाक होती है। पूरी वीडियो देखिए, 8 से 10 मिनट की वीडियो होती है, ज्यादा बड़ी नहीं होती। उसी में आपको अच्छे से पता लग जाएगा कि कौन से मिनट का सिक्का आपको कितने पैसे दे सकता है। आधी वीडियो देख के आप मेरे पास व्हाट्सएप पे फोटो भेज दोगे, लेकिन वो सिक्का वो होगा ही नहीं जो मैंने आपको वीडियो में दिखाया होगा। या तो उसमें मिंट अलग होगा या तो उसमें ईयर अलग होगा। तो इसलिए दोस्तों वीडियो पूरी एंड तक देखिए। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे 10 नए पैसे की। ये बनाए गए थे उन्नीस सौ सत्तावन से लेकर उन्नीस सौ तिरसठ के बीच में। कॉपर निकल में बनाए गए थे 5 ग्राम वजन के साथ। साइज 23 एम एम है, शेप इसकी 8 साइडेड है। मैं सिर्फ और सिर्फ दोस्तों रेयर कैटेगरी के सिक्के के बारे में बताऊंगा, क्योंकि काफी सारे मेरे सब्सक्राइबरों के पास 10 पैसे के बहुत सारे सिक्के होते हैं। उन्होंने मुझे कहा था कि सर 10 पैसों के सभी सिक्कों के बारे में वीडियो बनाइए, इसलिए आज उनके कहने पे मैं ये वीडियो बना रहा हूं। सबसे पहले हम बात करेंगे 1961 के 10 पैसे के बारे में। 1961 के 10 पैसे, 10 नए पैसे सॉरी, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, 3 कैटेगरी में बनाए गए थे। लेकिन इसमें जो रेयर कैटेगरी आती है वो आती है हैदराबाद 1961। ये आप सिक्का अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, हैदराबाद मिंट का सिक्का होना चाहिए दोस्तों। कीमत की बात करेंगे तो इसके आपको मिल जाएंगे 700 रुपए से लेके 800 रुपए यूएनसी कंडीशन में। अब अगले सिक्के की हम बात करेंगे, ये है उन्नीस सौ बासठ का सिक्का, 1962 का, 3 मिनटों में बनाया गया था ये सिक्का भी, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद। इसमें भी दोस्तों हैदराबाद मिंट जो है वो रेयर कैटेगरी में आती है। कीमत की बात करेंगे इस सिक्के की, तो इस सिक्के के आपको मिल जाएंगे 800 रुपए। 1961 और उन्नीस सौ बासठ दोनों ही हैदराबाद मिंट के सिक्के के आपको मिल सकते हैं 800 रुपए। ये मैंने आपको बताया। अब अगला सिक्का है उन्नीस सौ तिरसठ का, ये भी 3 मिनट से बनाया गया था। इसमें भी जो दोस्तों हैदराबाद मिंट का सिक्का है वो रेयर कैटेगरी का है।
कीमत की बात करेंगे, आपको इसके मिल जाएंगे पाँच सौ रुपये। उन्नीस सौ इकसठ, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ तिरसठ, तीनों ईयर के सिक्के और तीनों में हैदराबाद मिंट। ये आप अच्छे से सुन लीजिए, मैं आपको दोबारा दोबारा इसलिए रिपीट करता हूं ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए कि मैं कौन से ईयर का, कौन से मिंट का सिक्का आपको बता रहा हूं। हैदराबाद मिंट का सिक्का होना चाहिए उन्नीस सौ इकसठ का भी, उन्नीस सौ बासठ का भी और उन्नीस सौ तिरसठ का भी। तीनों ईयर के सिक्के तीनों हैदराबाद मिंट के रेयर कैटेगरी के हैं। कीमत मैंने आपको बता दी है कि क्या कीमत है। 10 नए पैसे के सिक्के हैं ये। अब बात करते हैं अगले सिक्कों की, 10 पैसे के। दोस्तों जो मैंने अभी बताया था वो है 10 नए पैसे, लेकिन अब जो मैं बताऊंगा ये है 10 पैसे का सिक्का। उन्नीस सौ चौंसठ से लेकर उन्नीस सौ सड़सठ में बनाया गया था, कॉपर निकल में ही, 5 ग्राम वजन के साथ, साइज 23 एम एम है, शेप 8 साइडेड है। तो दोस्तों ये उन्नीस सौ चौंसठ का सिक्का है, ये आप देख लीजिए। 3 मिनटों में बनाए गए थे, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद। इसमें भी दोस्तों हैदराबाद मिंट उन्नीस सौ चौंसठ हैदराबाद मिंट। कीमत मैं आपको बता देता हूं पाँच सौ रुपये है इसकी, ये आप देख लीजिए। अब उन्नीस सौ पैंसठ के सिक्के की बात करेंगे, ये भी 3 मिनटों में बनाए गए थे, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद। इसमें भी दोस्तों हैदराबाद मिंट रेयर की कैटेगरी में आता है। कीमत की बात करेंगे आपको 500 से 600 रुपये मिल जाएंगे। लेकिन दोस्तों इसमें एक चीज है, इसमें डॉट इन डायमंड मार्क है, ठीक है। इसमें मिंट का आपको थोड़ा समझ नहीं आएगा, अगर आपको थोड़ा भी कंफ्यूजन हो रहा हो उन्नीस सौ पैंसठ के सिक्के में, तो आप मेरे पास भेज के मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको बता दूंगा कि वो रेयर है या नहीं है। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं उन्नीस सौ सड़सठ के बारे में। 1967 का ये सिक्का है 10 पैसे का, ये आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। 3 मिनटों में बनाया गया था, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद। इसमें भी दोस्तों हैदराबाद मिंट का सिक्का जो आता है वो रेयर कैटेगरी में आता है, लेकिन कीमत अच्छी खासी है, बहुत ज़्यादा कीमत है इसकी। 10 पैसे के हिसाब से दोस्तों ऑलमोस्ट बहुत ही ज़्यादा है। कीमत की बात करेंगे इसकी, एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में पाँच सौ रुपये है और यूएनसी कंडीशन में बारह सौ रुपये से लेके पंद्रह सौ रुपये। उन्नीस सौ सड़सठ का सिक्का हैदराबाद मिंट का, ये आप देख लीजिए अपनी स्क्रीन पर। वीडियो अच्छी लग रही होगी तो लाइक करना, चैनल पर नए जुड़े हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। दोस्तों आप चैनल सब्सक्राइब नहीं करते, बड़ा दुख होता है, बहुत मेहनत लगती है एक वीडियो बनाने के लिए। मैं आप लोगों के लिए बड़ी मेहनत से वीडियो बनाता हूं, इसलिए बस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, वो बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दे ताकि वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिले। अब बात करते हैं हम दस, दस पैसे का। ये उन्नीस सौ इकहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी के बीच में बनाया गया था। मेटल इसका एल्युमिनियम है, वेट इसका ढाई ग्राम है, साइज इसका छब्बीस एम एम है, शेप इसकी ट्वेल्व साइडेड है। तो दोस्तों इसमें जो सिक्का आता है रेयर कैटेगरी में वो आता है उन्नीस सौ तिहत्तर का।
बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद तीन मिनट से बनाए गए थे। इसमें भी दोस्तों ऑलमोस्ट जितने भी मैं आपको 10 पैसे दिखा रहा हूं ना, हैदराबाद मिंट में ही रेयर आते हैं। मैं आपको बता रहा हूं 1973 में भी हैदराबाद मिंट रेयर कैटेगरी का सिक्का है। एक्स्ट्रा फाइन में इसकी कीमत है तीन सौ रुपये और यूएनसी कंडीशन में इसकी कीमत है पाँच सौ रुपये से लेके सात सौ रुपये। हैदराबाद मिंट होना चाहिए 1973 का, ये आप देख लीजिए अपनी स्क्रीन पर। अब बात करते हो 1974 के 10 पैसे के बारे में। ये भी बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद तीन मिनटों में बनाए गए थे। इसमें भी दोस्तों हैदराबाद मिंट, मैंने बताया ना ऑलमोस्ट सारे ही सिक्के हैदराबाद मिंट के हैं, बस आपको ईयर अच्छे से पता होना चाहिए। मैं ईयर आपको बता रहा हूं तो आप वो देख लीजिए। तीन मिनटों में बनाए गए थे बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद। इसमें भी दोस्तों हैदराबाद मिंट का सिक्का रेयर कैटेगरी का है। एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में तीन सौ रुपये और यूएनसी कंडीशन में छह सौ रुपये। अब अगला सिक्का है दोस्तों 1977 का। दो मिनटों में बनाए गए थे बॉम्बे और कलकत्ता, दो मिनट में बने थे, लेकिन बॉम्बे का स्केयर है, कलकत्ता का रेयर है। कीमत में कोई फर्क नहीं है, इसलिए मैं आपको चलो दोनों का बता देता हूं। कीमत में कोई भी ज्यादा फर्क नहीं है इसमें। कीमत की बात करेंगे तो बॉम्बे के आपको मिल जाएंगे साढ़े तीन सौ रुपये, कलकत्ता के आपको मिल जाएंगे चार सौ रुपये उन्नीस सौ सतहत्तर के। ये आप देख लीजिए। ये मैंने स्केयर का इसलिए बता दिया क्योंकि रेयर और स्केयर में ज़्यादा फर्क है ही नहीं कीमतों में, इसलिए मैंने आपको ये दोनों सिक्के दिखा दिए। 1977 के दोनों सिक्के आप सेल कर सकते हैं। अब बात करते हैं 10 पैसे के अगले वैरायटी के बारे में। ये जो आप अपने स्क्रीन पर सिक्का देख रहे हैं, इसको कहते हैं छोटे 10 पैसे। ये बहुत छोटे हैं, इसको आप देख लीजिए, बहुत छोटे होते हैं आपके, अगर आपके पास होंगे, आपके हाथ में आते होंगे तो पता भी नहीं लगता होगा कि कुछ है हाथ में, क्योंकि मेरे पास काफ़ी सारे रखे हैं इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। ये बनाए गए थे 1988 से लेकर उन्नीस सौ अट्ठानवे के बीच में। स्टेनलेस स्टील में बनाए गए थे। वेट इनका 1.85 ग्राम है, अप्रोक्स 2 ग्राम। साइज है इसका 16 एम एम, शेप इनकी गोल है। दोस्तों जो इसमें रेयर वैरायटी आती है वो आती है 1990 की। चार मिनटों में बनाए गए थे बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, नोएडा। लेकिन इसमें हैदराबाद रेयर नहीं है, इसमें कलकत्ता मिंट रेयर है। अब बस यही तो चक्कर है, आप लोग सोचते हो कि सभी हैदराबाद होंगे और आप वीडियो वहीं खत्म कर देते हो, आधी वीडियो में वहीं रोक के आप मेरे पास फोटो भेज देते हो। इसलिए मैं कहता हूँ वीडियो पूरी एंड तक देखिए। कई लोग ऐसा होते हैं, बाकी मेरे कई सब्सक्राइबर है पूरी वीडियो देखते हैं, अच्छे से देखते हैं, लेकिन कई लोग हैं जिनको जल्दी रहती है, तो ऐसा मत करिए। तो इसमें जो कलकत्ता मिंट है दोस्तों वो रेयर है। कीमत की बात करेंगे यूएनसी कंडीशन में 1990 के आपको मिल जाएंगे पाँच सौ रुपये, ठीक है, कलकत्ता मिंट का होना चाहिए। अब बात करते हैं हम 1997 के सिक्के की। ये भी तीन मिनटों में बनाया गया था। बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद। कलकत्ता, हैदराबाद कॉमन है। इसमें दोस्तों बॉम्बे मिंट रेयर है। कीमत की बात करेंगे, आपको मिल जाएंगे सात सौ रुपये। उन्नीस सौ सत्तानवे के बॉम्बे मिंट के सात सौ रुपये आपको मिल जाएंगे। तो दोस्तों मैंने ऑलमोस्ट आपको दस सिक्के ऐसे बता दिए, 10 पैसे के, 10 नए पैसे के मिला के, जो आपको अच्छी खासी वैल्यू दे सकते हैं। अपनी फेस वैल्यू से तो बहुत ही ज़्यादा आपको पैसे दे सकते हैं ये 10 सिक्के। अगर आपके पास 10 पैसे के, 10 नए पैसे के काफ़ी सारे सिक्के हैं, काफ़ी पुराने लोगों के पास होते हैं, अच्छी कंडीशन में हैं, तो आप उस ये सिक्के तलाश करिए और ये सिक्के आप एग्जीबिशन में बेच सकते हैं। बहुत आराम से इजीली ये सिक्के आपके सेल हो जाएंगे। अब इससे अलग आपको कोई और भी जानकारी चाहिए हो तो चैनल की मेंबरशिप लेके आप मुझसे बात कर सकते हैं। चैनल की मेंबरशिप ज़्यादा महंगी नहीं होती, मात्र 299 की मेंबरशिप है, 299 की, जिसमें आपको 30 से 35 कॉइन के बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाती है एक महीने में।
दोस्तों वीडियो अच्छी लगी लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं आपके लिए रोज़ ऐसी नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।